पंचकुला से बड़ी खबर सामने आ रही है जहां छात्रविती स्कीम में करोड़ों रुपे के घोटाले का परदा फाश हुआ है जी हाँ, S.C.S.T. व पिछड़ा वर्ग के छात्रों को दी जाने वाली छात्रविती स्कीम में करोर रुपे के घोटाले का परदा फाश हुआ है S.P. विजिलेंस मनबीर सिंग ने प्रेसवार्टा के दुरान बताया कि मामले में पांच आरोपियों को गिरफतार किया जा चुका है पूस्ताच में अभी और मामलों का खुलासा हो सकता है S.C.S.T. वपिछला वर्ग के छात्रों को दी जाने वाली छात्रविती स्कीम में 45 करोड इकती लाग का घोटाला सामने आया है S.P. विजिलेंस मनबीर सिंग ने बताया कि फरजी एडमिशन और फरजी आईडी लगाकर आरोपियों ने इस घोटाले को अंजाम दिया है उन्होंने बताया कि पोस्ट मेट्रिक स्कीम में 5 आरोपियों को गिरफतार किया है गिरफतार हुए आरोपियों ने कई चोकाने वाले खुलासे किये हैं पोस्ट मेंट्रिक स्कीम में रविंदर सिंग सांगवान, ततकालिंग उपनि देशक, निवासी पानीपत, सुरेंदर कुमार लिपिक कारियाले, जीला कलियान अधिकार सोनीपत, राहुल निवासी रोहतक, गुरुदेव कौर और कुमारी रितिका निवासी डेरा बसी को गिरफतार किया गया है एसपी विजिलेंस ने कहा कि मामले में कई बड़े खुलासे होने की अभी उमीद है उन्होंने बताया कि पंचकुला हिसार और रोहतक के विजिलेंस थानों में इनके खिलाफ मामले दर्ज किये गए हैं गोटाले में पंचकुला से 89,61,372 रुपए और रोहतक से 23,6,92,273 और हिसार से 21,35,028,753 जो की कुल मिला कर 45,81,82,398 का गोटाला हुआ है अब इस घोटाले को लेकर राजनिथी भी शुरू हो गई है इसी बीच नेता प्रतिपक्ष भुपेंदर सिंग हुड़ा का बड़ा बयान सामने आया है दरसल SC, ST और पिछला वर्ग के चात्रो की चात्रविती स्कीम में घोटाले पर हुड़ा ने कहा कि चात्रविती स्कीम का घोटाला बहुत बड़ा हो सकता है इस घोटाले का मुद्दा हमने भी कई बार उठाय था आप भी सुनिये भुपेंदर सिंग हुड़ा ने घोटाले को लेकर क्या कहा कितना पूरा करने जा रहे हैं क्या किया अब तक तो किस दिशा में सरकार जाएगी यह तो पूरा कर लोगों को कल परसों गिरफ़तार किया जो हमारे पास रिमार्ट पे हैं एक रहुल है रहुतक से और गुर्देव को और एक उनकी बेटी है रितिक तीन लोगों को उनमें गिर्फकार कहां का मामला है एक किस यम्नानगर का है एक रहुतक का कि सिन तोनों में क्या करते है थोड़ा ब्रीफ कर के बताए जी जी तो इस में पुछ जो स्टुडेंट्स ह कितने लिबल तक मतलब कितने लोग इंवाले हैं इसके अंदर मुझए अबी तक कि हमारी जाच में करी 45 क्रोड का सकेम निकला है दस डिस्टिक्स के हमारी तीन साल की जाच हुई है उसमें और चार केसे अभी तक दर्ज किये हैं बखी जाच अभी जा रही है J.B.D. Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace, Rajgharana and the finest banquet hall, Jyoti Garden World-class catering, century air condition, lush green lawns state-of-the-art lightning A perfect venue for wedding, launching and parties Rajgharana and Jyoti Garden A J.B.D. Banquets Enterprise J.B.D. Banquets